ठुल्ला भाग चौंतीस। अर्जुन की तबीयत पिछले तीन दिन से खराब थी। आज अचानक उसको सांस लेने में तकलीफ होने लगी। उसने सविता से कहा, तुम ठुल्ला को फोन लगाओ और पूछो वो इस वक्त कहाँ है। सविता ने फोन लगाया तो ठुल्ला बोला, भाभी माँ, मैं घर में ही हूँ अपने कमरे में। तू जल्दी से मेरे रूम में आ, तेरे भैयू की बहुत तबीयत खराब है, वो सांस भी नहीं ले पा रहे। ठुल्ला दौड़कर अर्जुन के कमरे में आया तो अर्जुन की साँसें धोकनी की तरह चल रही थी। उसका खांसी से बुरा हाल था। ठुल्ला ने तुरंत उसी डॉक्टर को फोन लगाया जिनसे किडनी ट्रांसप्लांट किया था। उसने कहा, ये तो कोरोना के सिम्टम्स लग रहे हैं। आप पेशेंट से दूर रहिए और जितने भी घर वाले हैं सबको उनसे दूर रखिए। उनको रूम में अकेला छोड़ दीजिए, मैं अभी एंबुलेंस भेज रहा हूँ। अर्जुन को कोरोना टीम ले गई। उसी दिन शाम को पूरी फैमिली और नौकरों का भी कोविड 19 टेस्ट किया गया। सभी निगेटिव निकले। फिर अर्जुन कैसे पॉजिटिव हो गया? ठुल्ला का पूरा बंगला सैनिटाइज किया गया। बंगले के चारों तरफ चूने का छिड़काव करके बंगले को बल्लियों से चारों तरफ से घेर दिया। ये खबर आग की तरह पूरे भारत में फैल गई कि बॉलीवुड अभिनेता के बड़े भाई अर्जुन राणे कोरोना पॉजिटिव है। ये कैसा नज़ारा था, ठुल्ला चाहकर भी अर्जुन के पास नहीं जा सकता था। आई का बहुत बुरा हाल था, वो रो रोकर परेशान थी। ठुल्ला को इस बात का डर था कहीं भैयू की किडनी पर कोई इन्फेक्शन न हो जाए। अर्जुन की हालत बिगड़ती जा रही थी। आज तीन दिन हो गए, अर्जुन की कोई खबर नहीं आई। ठुल्ला सहित घर के अन्य लोगों ने भी ठीक से खाना पीना नहीं किया था। ठुल्ला सहित पूरा घर होम क्वारंटाइन पर था। अर्जुन का मोबाइल भी दो दिन से बंद था। राजीव ने न्यूज़ में देखा कि बॉलीवुड हीरो के घर कोरोना ने दस्तक दी। एक पॉजिटिव, बाकी घर वालों को घर में कैद किया गया। रिया के माथे पर चिंता साफ नजर आ रही थी। राजीव का फोन आया तो ठुल्ला का गला रुंध गया इतना कहने पर कि भैयू को बचा लो साहब। राजीव ने उसको सांत्वना देते हुए कहा, परेशान न हो, तेरा भैयू बहुत स्ट्रांग है, आ जाएगा घर, तुम अपना ख्याल रखो, अपना विशेष ध्यान रखना, ऐसे में जरा सी लापरवाही ठीक नहीं। इतना कहकर राजीव ने फोन काट दिया। ठुल्ला हर वक्त न्यूज़ चैनलों में घुसा हुआ था। आज कोरोना की कोई न्यूज़ ही नहीं थी। सभी चैनल रामजन्म भूमि पूजन को लाइव दिखा रहे थे। ठुल्ला को याद आया कि आज तो 5 अगस्त 2020 है, अयोध्या में भूमि पूजन है। हनुमानगढ़ी में देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हनुमान जी के दर्शन कर रहे हैं तो खुद भी आंखें बंद करके प्रार्थना करने लगा कि मेरे भैयू को ठीक कर दो, मैं मंदिर निर्माण के बाद अपने भैयू के साथ अयोध्या पूरी जरूर आऊंगा। मेघा ने जब ये न्यूज़ सुनी तो वो सिहर उठी। कल रात से ही वो टीआर को फोन लगा रही थी, पर नेटवर्क इतना वीक था कि फोन ही नहीं लगा। आज पंद्रह दिन बाद अर्जुन हॉस्पिटल से घर वापस आया था, लेकिन आज भी डॉक्टरों के मुताबिक उसको अकेले ही कमरे में रहने के लिए बोला गया था। ठुल्ला ने लपक के अर्जुन के पैर छूना चाहे पर अर्जुन ने अपने हाथ के इशारे से उसको रोक दिया। ठुल्ला का ध्यान रखते हुए, क्योंकि वो भी एक किडनी से था, उसको इन्फेक्शन का डर था। रिया और राजीव अर्जुन को देखने आए तो दूर से ही देखकर ठुल्ला के पास बैठ गए।
आज थुल्ला बहुत परेशान था अर्जुन को लेकर। रिया और राजीव को बहाना भर था कि वो अर्जुन को देखने आए हैं, पर वजह थी मेघा और थुल्ला की शादी की बात करने की। बातों बातों में राजीव ने कह ही दिया कि कोरोना काल में इटली जाकर शादी करना संभव नहीं था, क्योंकि पूरा विश्व इसकी चपेट में था। राजीव बोला कि मेघा की मां को कैंसर है, वो भी लास्ट स्टेज, तो सभी चाहते हैं कि मेघा की शादी उनके सामने ही हो जाए। थुल्ला राजीव के सामने कुछ भी कहने में असमर्थ था, बस इतना ही कह सका कि जब तक मेरा भैयू ठीक नहीं हो जाता, दूसरा दुर्गा की शादी नहीं हो जाती, तब तक मैं कैसे शादी कर सकता हूँ। अर्जुन कमरे से बाहर आ गया और बोला, मैं ठीक हूँ साहब। थुल्ले ने अचानक पीछे मुड़कर देखा तो अर्जुन खड़ा था। आप तैयारी करिए साहब, हम अगले हफ्ते ही दुर्गा और थुल्ला की शादी एक साथ करेंगे। दुर्गा के लिए मैंने पहले ही लड़का देख लिया है। पुणे के एक बड़े कारोबारी है, उनके बेटे अनमोल के साथ शादी की बात हो गई है। वो लोग कल ही आ रहे हैं मुंबई दुर्गा को देखने। राजीव ने कहा कि शादी में चालीस पचास से ज़्यादा लोग नहीं आ सकते, तो हम लोग मंदिर में ही शादी का इंतज़ाम कर लेंगे। इस बात से अर्जुन सहमत था। मेधा के घर जब ये खबर पहुंची तो वो खुशी से झूम उठी। मेघा की माँ बोली, अब मैं चैन से मर सकूंगी।